Tejas classes में आपका स्वागत है। बिहार SSC प्रथम इण्टर स्तरीय मुख्य परीक्षा का ये पैंतीसवां मॉक टेस्ट है। इससे पहले चौंतीस मॉक टेस्ट डिस्कस किया जा चुका है। अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाके उन सबको देख लो। PDF के लिए आपको telegram ज्वाइन करना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाके चैनल ज्वाइन कर लो। आगे बढ़ने से पहले तीन बातें। पहला तो आप कॉपी कलम लेके बैठो। दूसरा, आप कितना कर पा रहे हो इस पचहत्तर क्वेश्चन में, आप कितना कर पा रहे हो उस स्कोर को आपको कमेंट करना है। तीसरा, प्रत्येक प्रश्न के बाद आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा जिसमें आपको पहले खुद से अटेम्प्ट करना है। आज का पहला प्रश्न है, भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियाँ यानी महाजनपद अस्तित्व में थी? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी सोलह। तो सोलह महाजनपद थे, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं वो सोलह महाजनपद कहाँ कहाँ थे। सबसे पहले हम लोग बात करें तो इंडिया से बाहर, जो अभी का इंडिया उससे बाहर दो था। एक था एक था जो यहाँ पे है, आप देख रहे हो गंधार। गंधार का जो राजधानी था वो तक्षशिला था। कंबोज, कंबोज का था हाटक। फिर से एक था जो गोदावरी नदी के दक्षिण में, सिर्फ एक ही था जो गोदावरी नदी के दक्षिण में था, वो था अस्मक। अस्मक का जो राजधानी हुआ करता था वो था पोतना। चलो अब हम लोग इधर से बात करते हैं मगध। मगध यहाँ पे आप देख रहे हो, मगध का राजधानी गिरिव्रज या राजगृह। अंग, अंग का चंपा। बज्जी, यहाँ पे आप बज्जी देख रहे हो, बज्जी का वैशाली। मगध देख लो यहाँ पे, मगध का आपका हो गया, मगध तो मैंने बोल दिया। इसके बाद हम लोग आते हैं काशी। आप देखो यहाँ पे बनारस दिख रहा है ना, काशी का जो था कैपिटल वो बनारस था। मल, यहाँ पे मल देख रहे हो, मल का कुशीनगर था। मत्स्य, मत्स्य क्या आप देख रहे हो राजस्थान में था, ये विराटनगर है। उसके बाद वत्स, वत, वत्स का था कौशाम्बी हो गया, वत्स हो गया। इसके बाद हम लोग देखते हैं इधर, आ, इधर अब आ, कौन सा है, हाँ चलो सूरसेन। सूरसेन का हो गया आपका मथुरा। सूरसेन यहाँ पे है, सूरसेन का हो गया मथुरा। कौशल का श्रावस्ती, कौशल देख रहे हो इसका श्रावस्ती था। कुरु, कुरु का था इंद्रप्रस्थ। पंचाल, पंचाल यहाँ पे देख रहे हो, पंचाल का था अहिछत्र। इसके बाद अवंती, यहाँ पे आप अवंती देख रहे हो, अवंती का उज्जैन था। और महिष्मती, महिष्मती का था उज्जैन या महिष्मती। चेदी को चेदी या चैत्य बोलते हैं इसको, सुक्तिमती, ठीक है। इतना सारा इसको आप याद रखना। और ये जो 600 ईसा पूर्व देख रहे हो, इस समय क्या था, लोहे का खोज हुआ था और कृषि में अधिशेष, द्वितीय नगर मतलब समझो कि द्वितीय नगरीकरण। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है?
इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद 44 है, ये समान नागरिक संहिता से संबंधित है। बात करें अनुच्छेद 46 का तो राज्य सरकार को अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अति पिछड़ा वर्ग के लोगों का शैक्षणिक एवं आर्थिक हित की पूर्ति करने के बारे में बोला गया है। अनुच्छेद 45 का तो 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देना है। अनुच्छेद 43 का तो राज्य के कर्मचारियों को न्यूनतम मजदूरी और काम की उचित वातावरण देना है। चलो अगला प्रश्न है, दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताएं। आपको दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताना है। ये उनका फोटो दिया गया है, इससे अगर कुछ सोच सकते हो तो सोच के बताओ। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, सिरिमाओ भंडारनायके, ये श्रीलंका की थी। अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा स्थापित किसी पैनल ने चीनी उद्योग पर से पूर्णतः नियंत्रण हटाने का सुझाव दिया है, वो कौन सा पैनल है? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, रंगराज पैनल। अगला प्रश्न है, यह सिक्किम के लिम्बू समुदाय का पारंपरिक वाद्य यंत्र है, कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छायाप ब्रुंग। ये जो सिक्किम का, सिक्किम के जो लिम्बू समुदाय है उनका पारंपरिक वाद्य यंत्र है। अगला प्रश्न है, उस दर्रे का नाम बताएं जिसे उत्तराखंड में तीर्थ यात्रियों द्वारा कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। अभी इसको लेके विवाद भी चल रहा है, आप उस दर्रे का नाम बताओ। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लिपुलेख। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रूप बकमिनिस्टर फुलरीन यानी बकमिनिस्टर फुलरीन का एक अपरूप है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कार्बन। कार्बन का यह अपरूप है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एल्डिहाइड है? आपको बताना है कौन सा एल्डिहाइड है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रोपेनल का ये एल्डिहाइड है। देखो प्रोपेनल का जो सूत्र होता है C H three C H three whole twice C O, ये प्रोपेनल का सूत्र होता है। अगला प्रश्न है, उस ग्रंथि का नाम बताएं जो अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों के कार्य को नियंत्रित करती है। आपको उस ग्रंथि का नाम बताना है। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, पिट्यूटरी ग्रंथि। और ये सबसे छोटा ग्रंथि है, मटर के दाने के बराबर इसका साइज होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजशाही राज्यों में से एक नहीं है जो कि सातवीं और छठी सदी के शुरू में ईसा पूर्व भारत में मौजूद है? आपको बताना है वो कौन सा नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा वैशाली। अगला प्रश्न है, सार्क दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, सार्क को यही बोलते हैं, दक्षिण बोलते हैं, कि पहली महिला महासचिव कौन थी? सार्क की पहली महिला महासचिव का आपको नाम बताना है।
इसका आंसर होगा ऑप्शन डी फातिमात धिरियाना सईद। और जो सार्क का गठन हुआ था वो 8 दिसंबर 1985 को हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व भारत सरकार द्वारा पहले स्थापित किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा option D Nilgiri biosphere reserve. अगला प्रश्न है, निम्न में से उस राज्य का नाम बताइए जो चंद्रगुप्त प्रथम को लिच्छवियों से दहेज में मिला था। चंद्रगुप्त प्रथम को लिच्छवी से दहेज में कौन सा राज्य मिला था, उसका नाम बताना आपको। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पाटलिपुत्र। अगला प्रश्न है, चालुक्य वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो चालुक्य वंश का जो वास्तविक संस्थापक था वो था पुलकेशिन प्रथम। अगला प्रश्न है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष शुरू किया गया था? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी 1973 में। अगला प्रश्न है, और मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से भी हम लोग जानते हैं। अगला प्रश्न है, डैश सामूहिक लोक नृत्य है जो सिक्किम के लोगों के संरक्षक देवता यानी कंचनजंगा के सम्मान में किया जाता है, वो कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चुफाट। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें फल की बहुत तेज सुगंध आती है? किसमें फल की बहुत तेज सुगंध आती है, आपको बताना है। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी मिथाइल एसीटेट। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में गणतांत्रिक शासन प्रणाली का विचार डैश संविधान से लिया गया है। जो ये गणतांत्रिक शासन प्रणाली है इसका विचार कहाँ से लिया गया है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी ये फ्रांस से लिया गया है। अगला प्रश्न है, चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था? तो चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को नरसिंहवर्मन प्रथम ने पराजित किया था और नरसिंहवर्मन प्रथम एक पल्लव वंश के महान शासक थे। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार किसको है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राज्यसभा हो चाहे लोकसभा, राज्यसभा में 12 और लोकसभा में 2, इतने संसदों को वो नियुक्त करते हैं, अपॉइंट करते हैं, इनका अधिकार सिर्फ राष्ट्रपति जी को है। अगला प्रश्न है, सेल कोशिका का पावर प्लांट किसे कहा जाता है? सेल यानी कोशिका का जो पावर प्लांट होता है वो किसे कहा जाता है?
तो माइक्रोकंड्रिया को कहा जाता है। आप देख रहे हो ना, ये जो इसमें ये जो छोटे छोटे आप गोले देख रहे हो, ये जो छोटे छोटे गोला है, इसी को यहाँ पे लाया गया बाहर मीन छोटे छोटे, इसी को माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हैं, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, ठीक है। ये है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। चलो क्या हो जाएगा, option C is the right answer. अगला प्रश्न है, किस विटामिन को अपनी सक्रियता के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, विटामिन बी ट्वेल्व। इसका जो रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन। अगला प्रश्न है, स्थिर वैज्ञानिक शब्दों कांस्टेंट साइंटिफिक टर्म को वर्णित करने के लिए उपसर्ग के रूप में डैश का उपयोग किया जाता है, कौन से शब्द का उपयोग किया जाता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, आइसो। अगला प्रश्न है, गैंगकोंड चोलपुरम का मंदिर बनवाया गया था, किसके द्वारा बनवाया गया था? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, राजेंद्र प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। देखो अगर आ, ये तो हम लोग अभी किसका प्लेटफॉर्म का कर रहे हैं ना, प्लेटफॉर्म का ये Mock Test 35 है, दो मॉक टेस्ट और बचा हुआ है। सैंतीस के बाद हम लोग स्पार्क पब्लिकेशन का फुल मॉक टेस्ट यानी डेढ़ सौ प्रश्न का मॉक टेस्ट करेंगे। आप लोग मन लगा के करो, ये इतना आप लोग कर लेते हो तो उसके बाद मैं कुछ और लेके आऊँगा। चलो अगला प्रश्न है, दुर्गापुर, भिलाई तथा राउरकेला इस्पात कारखानों की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के तहत हुई? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में हुई थी। जो आप भिलाई देख रहे हो, भिलाई का जो स्टील प्लांट देख रहे हो, ये रूस की सहायता से हुआ था। ये जो राउरकेला देख रहे हो, राउरकेला कहाँ पे है? तो उड़ीसा में है, ये जर्मनी की सहायता से हुआ था। दुर्गापुर ये पश्चिम बंगाल में, ये ब्रिटेन की सहायता से बना था। अगला प्रश्न है, हिपरीन का निर्माण किसके द्वारा होता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, यकृत के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय रैमजे को प्राप्त है। देखो आप लोग अपना स्कोर कमेंट किया करो, ठीक है। मैं बार बार देखता हूं आप लोग अपना स्कोर कमेंट नहीं करते हो। मैं मैंने कभी आप लोगों को नहीं बोला कि चलो आप लोग लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, मैंने कभी नहीं बोला, ठीक है। लेकिन कमेंट आप करो, कमेंट आप करोगे तो आपके अंदर एक डिसिप्लिन आएगा कि हाँ चलो मेरा आज स्कोर पचास रहा, मेरा आज स्कोर बावन रहा, मेरा आज स्कोर बासठ रहा। आप कमेंट करोगे यानी आप सीरियसली होके आप अपना स्कोर चेक करोगे कि मेरा स्कोर कितना है, तो कमेंट करो, ठीक है। मुझे तब खुशी मिलेगा ना जब आप लोग बोलोगे, एग्जाम देने के बाद रिजल्ट आता है तो आप बोलोगे कि हाँ भैया मेरा रिजल्ट हो गया, हाँ सर मेरा रिजल्ट हो गया, उस दिन मैं बहुत खुश होऊंगा, ठीक है। मैंने कभी नहीं बोला, अब मैं बोलूँगा भी नहीं कि आप लोग इस वीडियो को शेयर करो या सब्सक्राइब करो, ठीक है। आपको करना है करो, नहीं करना नहीं करो, लेकिन आप आकर के चैनल पर देखो इसको, इसको देखोगे तो क्या होगा, आपका सिलेक्शन श्योर होगा। अगला प्रश्न है, विजयनगर में शासन करने वाले वंशों का सही क्रम क्या है?
तो विजयनगर में शासन करने वाले वंशों का जो सही क्रम है वो है option C is the right answer, Sangam, Saluva, Tulu और अरविदु। विजयनगर साम्राज्य का जो स्थापना हुआ था वो 1336 में हुआ था। हरिहर एवं बुक्का दो भाइयों के द्वारा अपने पिता संगम के नाम पर संगम वंश का स्थापना किया। इसका कैपिटल हम्पी था और शक्तिशाली राजा कृष्णदेव राय थे। अगला प्रश्न है, इन भारतीयों में से किसको भारत रत्न से नवाजा गया है? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, अटल बिहारी वाजपेयी को 2014 में भारत रत्न से नवाजा गया था। उस टाइम मदन मोहन मालवीय को भी भारत रत्न दिया गया था 2014 में। अगला प्रश्न है, ओसिमम टेउफ्लोरम इसका वैज्ञानिक नाम डैश है। किसका वैज्ञानिक नाम है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, तुलसी का वैज्ञानिक नाम है। अगला प्रश्न है, कौन सी ग्रंथि पित्त एक पाचन तरल पदार्थ स्रावित करता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यकृत। अगला प्रश्न है, अमोनियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र है। इसका आंसर होगा option D, N H four C L, A ammonium chloride का रासायनिक सूत्र है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है? आपको बताना है सबसे कम गलनांक किसका होता है। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, नाइट्रोजन। अगला प्रश्न है, इंटरनेट में टीसीपी का पूरा रूप क्या है? टीसीपी का पूरा रूप आपको बताना है। इसका आंसर होगा option D, transmission control protocol. अगला प्रश्न है, इंद्रावती टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, छत्तीसगढ़ में। अगला प्रश्न है, पायरोल्यूसाइट डैश का एक अयस्क है। पायरोल्यूसाइट डैश का एक अयस्क है, किसका अयस्क है आपको बताना है। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, मैग्नीज का ये अयस्क है। मैग्नीज का मुख्य अयस्क कार्नेलाइट और पायरोल्यूसाइट है। अगला प्रश्न है, आईएमएफ का पूर्ण रूप क्या है? इसका आंसर होगा option A, international monetary fund. इसका जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन डीसी में है और 1945 में इसको बनाया गया था। अगला प्रश्न है, आयरलैंड की राजधानी क्या है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, डबलिन। अगला प्रश्न है, इन देशों में से किसे यूनाइटेड किंगडम से आज़ादी मिली? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, अपना प्यारा भारत। अगला प्रश्न है, इंटरनेट प्रोटोकॉल का आविष्कार किसने किया?
इसका आंसर होगा option A Vint Cerf. Vint Cerf के द्वारा इंटरनेट का आविष्कार किया गया था। और इंटरनेट का जो फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल नेटवर्क फुल फॉर्म होता है। अगला प्रश्न है, एक उत्तल लेंस की शक्ति का पता लगाए यदि छवि का गठन लेंस से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर होता है, जब वस्तु को लेंस के दूसरे पक्ष पर ऑप्टिकल केंद्र 40 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जा रखा गया है। बनाओ इसको, चलो चलो आप लोग बना लिए हो, अगर नहीं बनाया तो वीडियो पॉज करके बनाओ, मैं इसका सॉल्यूशन करता हूँ। देखो आप जानते हो वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U, जहाँ हमें क्या दिया गया है, हमें दिया गया है v बराबर दस सेंटीमीटर, u बराबर चालीस सेंटीमीटर। अब देखो हम क्या रख देंगे, वन बाई एफ का जगह पे हमको निकालना है, तो वन बाई we का वैल्यू कितना है, तो v का वैल्यू दस है तो दस रख देंगे, माइनस और माइनस तो यहाँ पे पहले फॉर्मूला में दिया गया है, ठीक है, और यहाँ पे आपको 40 सेंटीमीटर माइनस का चालीस वन बाई फोर्टी हो जाएगा। अब बताओ माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो कितना हो गया वन बाई एफ बराबर, तो देखो दस और चालीस का लघुत्तम ले लोगे कितना हो जाएगा, तो दस और चालीस का लघुत्तम चालीस हो गया, ऊपर क्या हो जाएगा चार प्लस एक हो जाएगा पाँच, यानी पाँच बटे चालीस आपका हो गया, पाँच बटे चालीस सेंटीमीटर। पाँच बटे चालीस को आप कटाओगे तो क्या हो जाएगा एक बटे आठ, यानी वन बाई एफ बराबर वन बाई एट। तो एफ आप निकाल लोगे तो क्या हो जाएगा, आप क्रॉस गुना कर दो, तो एफ से इधर गुना करेंगे तो एफ, आठ से इधर गुना करोगे तो आठ, एफ बराबर आठ सेंटीमीटर हो गया। यानी अब सेंटीमीटर को हम मीटर में बदल देंगे, चूंकि हमको डायप्टर में निकालने के लिए आंसर मीटर में निकालना पड़ेगा, तो मीटर में निकालने के लिए हम सौ से भाग दे देंगे, आठ बटे सौ हो गया। अब पावर इक्वल टू क्या होता है, power equal to one by F होता है। आप सब जानते हो पावर का formula power equal to one by F होता है। अब वन बाई एफ के जगह पे देखो पावर डाल दिए, ठीक है, पावर वन एफ के जगह पे क्या किए एट बटा हंड्रेड, एट बटा हंड्रेड आप यहाँ पे लिख दिए। अब देखो हंड्रेड तो ऊपर चला जाएगा, तो हंड्रेड ऊपर चला गया, बच गया नीचे क्या, तो नीचे बच गया आठ, तो सौ बाई आठ कितना हो जाएगा बारह दशमलव पाँच डायप्टर इसका आंसर हो जाएगा। Option A is the right answer. अगला प्रश्न है, बिजली के बल्ब का फिलामेंट डैश से बना होता है। ये जो आप फिलामेंट इस देख रहे हो, ये जो यही फिलामेंट होता है, ये किसका बना होता है, ये टंगस्टन का बना होता है। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत भारत में वर्ष 1975 में आपातकाल घोषित किया गया था? आपातकाल 1975 में किस अनुच्छेद के तहत घोषित घोषणा की गई थी, आपको ये बताना है। इसका आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ बावन, आंतरिक आपातकाल, जो 1977 में जाकर समाप्त होता है, यानी तकरीबन दो साल चलता है। अगला प्रश्न है, भारतीय महाद्वीप में पहला उद्यान मुकाबला कौन सा है? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, हुमायूं का मकबरा। अगला प्रश्न है, समान संतुलन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था?
इसका आंसर होगा ऑप्शन बी लियोन वालरस। इनके द्वारा समान संतुलन का सिद्धांत दिया गया था। और जो ये आप देख रहे हो जे एम कीन्स, इनके द्वारा रोजगार सिद्धांत दिया गया था इकोनॉमिक्स में। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए कौन सा पद दिलाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत के मुख्य न्यायाधीश। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं का उनके घटनाक्रम अनुसार सही क्रम क्या है? भारत छोड़ो आंदोलन, शिमला सम्मेलन, पूना समझौता, कैबिनेट मिशन। आपको बताना है कौन सा सही है। तो चलो आप देख लो क्या है। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो 8 अगस्त 1942 को हुआ था। शिमला सम्मेलन आपको बताना है, शिमला सम्मेलन ये तो हो गया। आप बताओ शिमला सम्मेलन कब हुआ था? तो शिमला सम्मेलन हुआ था 1945 में, 1945 में हुआ था। पूना समझौता, पूना समझौता 1932 में हुआ था। और कैबिनेट मिशन तो आप जानते हो 46 में आया था। अब बताओ कैसे होगा। सबसे पहले कौन है? 32 है तो 3, उसके बाद उसके बाद 1 3 1, फिर 2 4, 3 1 2 4, किसमें? ऑप्शन सी में। C is the right answer. अगला प्रश्न है, वर्ष 1917 में महात्मा गांधी द्वारा चंपारण से कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था? चंपारण से कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था आपको ये बताना है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, चंपारण सत्याग्रह। अगला प्रश्न है, मदेशी घास निगलने के उपरांत उसे डैश में संग्रहित करते हैं, कहाँ पे संग्रहित करते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रथम अमाशय में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर के विभिन्न अंगों का ऑक्सीजन वाहक है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लाल रक्त कोशिकाएं, जिसको आरबीसी भी बोलते हैं, आरबीसी। चलो अगला प्रश्न है, मानव शरीर के गुर्दे इनमें से कौन सा कार्य करते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, उत्सर्जन का कार्य करते हैं। अगला प्रश्न है, जब प्रकाश किसी किनारे या किसी दरार से गुजरती है तो डैश की वजह से वह मुंद जाती है, मुड़ जाती है, मुड़ मुद नहीं मुड़ जाती है, मुड़ होगा, मुड़ जाती है। यहाँ पे आप मुड़ कर लेना, ठीक है, मुड़ जाती है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विवर्तन के कारण। अगला प्रश्न है, मरुस्थल में मरीचिका या मृग तृष्णा बनने का मुख्य कारण क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अभिक्रिया में रिक्त स्थान भरे। अम्ल प्लस क्षार बराबर डैश प्लस पानी, क्या होगा? अम्ल और क्षार को मिलाओगे तो क्या बनेगा? पानी तो बनेगा, आपको पता है, पानी यहाँ पे एक बनेगा, और उसके साथ क्या बनेगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नमक बनेगा। अम्ल और क्षार को मिलाते हो तो नमक बनता है, जैसे Na और Cl, ये क्या बनता है? नमक बनता है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है?
इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, एलपीजी कनेक्शन प्रदान करना। अगला प्रश्न है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, जेल बेयर्ड ने। अगला प्रश्न है, वॉलीबॉल की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, छः। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। आपको लिंगराज मंदिर, तिजरा मंदिर और वेंकटेश्वर मंदिर, इसका मिलान करना है आपको। तो देखो, लिंगराज मंदिर जो उड़ीसा में है, ये किस चीज़ का है? तो ये शिव भगवान का मंदिर है। आपको जो वेंकटेश्वर देख रहे हो, वेंकटेश्वर मंदिर, वेंकटेश्वर मंदिर किसका है? तो वेंकटेश्वर मंदिर विष्णु भगवान का है। और बच गया तिजरा मंदिर, तो ये महावीर भगवान का है, भगवान महावीर का है। क्या हो जाएगा? C A B, C A B किसमें? C A B, option B is the right answer. अगला प्रश्न है, सिलेक्शन डे नामक किताब के लेखक या लेखिका कौन है? तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, अरविंद अडिगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश ब्रिक्स समिति का सदस्य नहीं है? तो ब्रिक्स का सदस्य कौन सा देश नहीं है आपको बताना है। तो देखो, ब्रिक्स में क्या है? B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa. अब जब इतना हो गया तो आप देख रहे हो कौन नहीं है? आइसलैंड नहीं है। Option C is the right answer. अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय संप्रेषण सैटेलाइट एप्पल छोड़ा गया, तो यह 19 जून उन्नीस सौ इक्यानवे को उन्नीस सौ इक्यासी को छोड़ा गया, 19 जून 1981 को। अगला प्रश्न है, नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, हॉकी से संबंधित है। अगला प्रश्न है, गुड अर्थ नामक पुस्तक किसकी रचना है? इसका आंसर होगा option A, Pearl S Buck. अगला प्रश्न है, ऑरेंज क्रांति रिवॉल्यूशन, ऑरेंज रिवॉल्यूशन निम्नलिखित में से किस एक देश में से संबंधित है? किस एक देश से संबंधित है ऑरेंज क्रांति? तो यह यूक्रेन देश से संबंधित है। इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आप देखो, ईडन गार्डन कोलकाता में है, बिल्कुल सही है। वानखेड़े मुंबई में, ये भी सही है। चिन्ना स्वामी चेन्नई, नहीं भैया चेन्नई में नहीं है, बेंगलुरु में है। बात बाकी सब सही है। Option C is the right answer, C सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार घनत्व के आधार पर बढ़ते हुए क्रम में राज्यों को व्यवस्थित करें। आपको जनसंख्या घनत्व के हिसाब से आपको बनाना है।
तो देखो सबसे पहले कौन आ जाएगा, तो अरुणाचल प्रदेश आ जाएगा। ए, एक नंबर पे तो अरुणाचल प्रदेश आ गया, यहाँ पे लिख दो अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद तो उसके बाद मिजोरम है, मिजोरम के बाद आपका आ गया सिक्किम, सिक्किम के बाद नागालैंड। तो देखो दो एक तीन चार, दो एक तीन चार किसमें है, ऑप्शन सी में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किससे निम्नलिखित में से किसे भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी, उन्नीस सौ जो सत्रह का अधिवेशन था उसमें थी। चलो कोलकाता में हुआ था। अगला प्रश्न है, सुशील चंद्र मिश्रा को किस पीएसयू के एमडी व सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका आंसर होगा option B, Oil India Limited. अगला प्रश्न है, विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? आपको बताना है विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, 19 नवंबर को। अगला प्रश्न है, किस राज्य को किस राज्य की दो किस्म की चाय, ग्रीन टी और व्हाइट टी को देश में भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग उत्पादनों के में पंजीकृत किया गया है, उत्पादन में पंजीकृत किया गया है। देखो जीआई टैग दो किस्म का चाय, ग्रीन टी और व्हाइट टी, इन दोनों के लिए किसको जीआई टैग कौन से राज्य को मिला है? इसका आंसर आपको देना है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल को। अब यहाँ पे असम है तो आप लोग मत कंफ्यूज हो जाना, ठीक है, कि असम में चाय होता है तो असम को मिला होगा, नहीं ये गलत है, पश्चिम बंगाल को मिला है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन ने किस राज्य में सांस S A A N S अभियान शुरू किया है? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, गुजरात। अगला प्रश्न है, उस प्रक्षेपण यान का नाम बताएं जिसके द्वारा भारत 25 नवंबर को अपने अर्थ इमेजिंग और मैपिंग सैटेलाइट कार्टोसैट 3 को लॉन्च करने के लिए तैयार है। बताए ना, उस सैटेलाइट का नाम बताना है जिससे ये कार्टोसैट 3 को लॉन्च करेगा। इसका आंसर हो जाएगा option D, P S L V C forty seven. अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध फुटबॉलर डेविड विला सैंतीस वर्ष जिनका उम्र है ने फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है, वह किस देश से संबंधित है? आपको बताना है फुटबॉलर जो डेविड विला है वो किस देश से संबंधित है। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ये स्पेन से संबंधित है। जो क्वेश्चन Mock Test 34 का क्वेश्चन ऑफ द डे था उसका आंसर देखते हैं। भारतीय वायुसेना ने हाल ही में सतह से सतह पर मार करने वाली किस मिसाइल का अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सफल परीक्षण किया?
इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ब्रह्मोस मिसाइल। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, अहमदाबाद भारत में 2019 इंटरकॉन्टिनेंटल का फुट फुटबॉल कप होगा, टूर्नामेंट किसने जीता है? इंटरकॉन्टिनेंटल जो फुटबॉल कप टूर्नामेंट था 2019 का, उसको किसने जीता है? ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है ताजिकिस्तान, ऑप्शन सी है सीरिया, ऑप्शन डी है उत्तर कोरिया। आपको इसका आंसर कमेंट करना है, आप पचहत्तर में कितना किए उसको भी कमेंट करना है। आज के लिए इतना ही, कल हम लोग मॉक टेस्ट छत्तीस देखेंगे।